गौतम बुद्ध को किसी ने पूछा कि इनसान की सबसे बड़ी गलत फैमी किया है उन्होंने बहुत सुंदर जवाब दिया। इसकी कदर करना सीखो क्योंकि अगर आप वक्त की कदर नहीं करेंगे तो ये वक्त आपकी कदर नहीं करेगा। And वक्त के लिए यानि टाइम के लिए कहा जाता है। You cannot keep it, but you can use it. इस टाइम के लिए मैं कहती हूँ, ये टाइम मिलता तो फ्री में है, पर इसकी कीमत कोई अदा नहीं कर सकता. I have got two news for you. One is bad news and one is good news. The bad news is, time flies. But the good news is, you are the pilot. क्यूंकि समय का control आपके हाथ में है. You can multiply your wealth, but you cannot buy time. Time and teacher, दोनों हमें सिखाते हैं. But फर्क सिफ इतना है, कि teacher पहले सिखाता है, बाद में एक्जाम लेता है, और time पहले एक्जाम लेता है, बाद में हमें सिखाता है. एक साल की value अगर आपको जाननी है, तो उस student से पूछो, जो एक साल fail होके घर पे बैठा है. अगर एक महिने की value जाननी है, तो उस मा को पूछो, जिसने आकरी महिने में अपने बच्चे को गवा दिया है. अगर एक मिनिट की value जाननी है, तो उस मुसाफिर से बात करो, जिसने एक मिनिट के gap की वज़े से, अपना train, अपना flight, अपना bus मिस कर दिया है. एक second की value जाननी है, तो उस इनसान से पूछो, जिसका accident होते होते, एक second के लिए रह गया है. अगर एक millisecond की value जाननी है, तो उस Olympic के खिलाड़ी से पूछो, जो एक millisecond की वज़े से अपना medal चोग गया है. इसलिए तो कहते हैं, time is the most valuable thing in our life. और इसके साथ साथ मेरे भी seminar का time हो चुका है. मुझे लगता है कि आज ये सारी information शेर करके मैंने अपने वक्त का सही इस्तिमाल किया है, और मैं उमीद करती हूँ कि आप भी अपने वक्त का सही इस्तिमाल करेंगे, क्योंकि time is priceless.